Royal Enfield Scram 411 को भारत में लॉन्च कर दिया गया है। इसे दो दशमलव शून्य तीन लाख रुपए की कीमत पर लाया गया है। इसे कुल सात रंग विकल्प में लाया गया है और इसके टॉप वेरिएंट की कीमत दो दशमलव शून्य आठ लाख रुपए रखी गई है। यह कंपनी की हिमालयन पर आधारित है और इसमें से कई पार्ट्स लिए गए हैं, लेकिन यह कई बदलाव के साथ आती है जो इसे अलग बनाती है। इसके सामने हिस्से में गोलाकार हेडलाइट दिया गया है, जो कि हिमालयन से लिया गया है। इसके साइड हिस्से की बात करें तो बाइक का फ्यूल टैंक आपका ध्यान आकर्षित करता है। यह भी हिमालयन से लिया गया है, जिस वजह से यह देखा हुआ लगता है, लेकिन इसमें टैंक एक्सटेंशन दिया गया है, जो इसे अलग बनाती है। कंपनी इस बाइक को सात रंग के विकल्प में उपलब्ध कराती है। इसके साथ ही टैंक एक्सटेंशन को अलग रंग में रखा जाएगा और ग्राफिक्स और डेकलस भी उसके अनुसार रखे जाएँगे। इसमें rear view mirror, wire spoke wheel व चौड़े फेंडर मिलते हैं। इसके साथ ही इसमें सिंगल पीस सीट, ऊपर उठा हुआ एग्जॉस्ट, engine गार्ड दिया गया है। इसका हेलोजन हेडलाइट सामान्य है और ऐसा कुछ खास नहीं है जिसके बारे में लिखा जा सके। इस बाइक में बेसिक स्विच गियर दिया गया है और इसकी क्वालिटी भी शानदार है। Royal Enfield Scram 411 के features की बात करें तो इसमें अनालॉग डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है। यह एक ट्विन पोड है और उसमें एक पोड ट्रिपर नेविगेशन सिस्टम है। एक मुख्य क्लस्टर जो इंस्ट्रूमेंटेशन को हैंडल करता है, उसमें एक अनालॉग स्पीडोमीटर स्पीड दिखाने के लिए डिस्प्ले के साथ दिया गया है। गोलाकार पोड में एलसीडी स्क्रीन दिया गया है, जो फ्यूल स्तर, ट्रिप मीटर व ओडोमीटर टाइम को प्रदर्शित करता है। स्क्रैम 411 में 411 सीसी सिंगल सिलेंडर engine लगाया गया है, जो कि हिमालयन से लिया गया है। कंपनी ने इस engine में कोई बदलाव नहीं किए हैं और यह 6500 आरपीएम पर 24 तीन बीएचपी का पावर व 4500 आरपीएम पर 32 न्यूटन मीटर का टार्क प्रदान करता है। इसमें पाँच स्पीड स्लिक शिफ्टिंग गियरबॉक्स दिया गया है। यह engine शानदार इस बाइक में भी शानदार परफॉर्मेंस प्रदान करती है। स्क्रैम 411 में पावर डिलीवरी बेहद स्मूथ है। यह टार्क वाला engine है और शुरुआती एक्सेलरेशन अच्छा है और बॉटम एंड बेहतरीन है। इस बाइक में अच्छा मिड रेंज मिलता है और यही वह जगह है जहाँ पर यह बाइक अच्छी लगती है।